दोस्तों, यह वीडियो करीब करीब 24 मिनट का है, 25 मिनट का भी हो सकता है। आप लोगों से ये अनुरोध है कि इस वीडियो को पूरा देखें। अगर आप इस वीडियो को पूरा देखेंगे तो आपको ये तो पता चल ही जाएगा, और अगर आप केवल कारण को जानना चाहते हैं तो छठे मिनट से वीडियो को सुनना शुरू करें, सिक्स्थ मिनट से वीडियो को सुनना शुरू करें। आपको केवल कारण पता चलेगा, बैकग्राउंड आप नहीं जान पाएंगे। यदि आप पूरा 24 मिनट इस वीडियो को सुनते हैं तो आपको ये तो पता चल ही जाएगा कि उत्तर प्रदेश की राजधानी Lucknow क्यों बनी। इसके साथ ये भी पता चल जाएगा कि प्रयागराज, आगरा और बनारस और मेरठ को छोड़कर क्यों इनको दरकिनार कर दिया गया। इसके साथ ही अन्य राज्यों के बारे में जैसे बिहार, राजस्थान और मध्य प्रदेश के बारे में भी पता चल जाएगा। जय हिंद, जय भागलपुर, जय प्रदेश, अंगिका भाषा जिंदाबाद।
दोस्तों नमस्कार, आज मैं बात करने के लिए जा रहा हूं उत्तर प्रदेश के बारे में, और मैं बात करूंगा कि उत्तर प्रदेश जिसमें United Province of Agra and Awadh से उत्तर प्रदेश जो आज का है वो यूनाइटेड प्रोविंस बना, तब भी उस समय उत्तर प्रदेश में बहुत से बड़े बड़े शहर थे, जैसे कि वाराणसी, प्रयागराज जो कि उस समय इलाहाबाद हुआ करता था, कानपुर, मेरठ, आगरा, और आगरा तो बहुत बड़े शहर के रूप में जाना जाता था। आगरा, लाहौर और दिल्ली ये तीन तो मुग़ल साम्राज्य के गढ़ थे, जिसे कि अकबर ने आगरा से मूव करके फतेहपुर सीकरी करने की कोशिश की, लेकिन वो उतना सक्सेसफुल नहीं हो पाया। उसके बाद भी Lucknow को ही क्यों राजधानी के रूप में चुना गया उत्तर प्रदेश का? देखिए, इसमें बात तो चल रही थी उत्तर प्रदेश की, अगर आज Lucknow राजधानी नहीं होती तो आज उत्तर प्रदेश की राजधानी प्रयागराज मतलब इलाहाबाद होती। और इलाहाबाद आज भी जुडिशियल कैपिटल है उत्तर प्रदेश की, क्योंकि इलाहाबाद हाई कोर्ट वहीं पे है। लेकिन जो बात है कि इस तरीके से पक्षपात क्यों किया गया Lucknow को उत्तर प्रदेश की राजधानी बनाने के लिए? दरअसल जब आप राज्यों के इतिहास में जाएंगे, जिस समय स्टेट्स रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट बने और उसके पहले जब राजधानियों की बात आ रही थी, तो लगभग हर स्टेट में पहले ऑप्शन को दरकिनार कर दिया गया है। जैसे कि मैं आपको एक एग्जांपल दे देता हूँ, इसमें बिहार एक्सेप्शन है, लेकिन उत्तर प्रदेश में जो पहला ऑप्शन था और जो जनता की भी पसंद थी वो प्रयागराज था, मतलब इलाहाबाद। और इलाहाबाद का स्ट्रेटेजिक लोकेशन भी बहुत ही सूटेबल था, और उसके पहले भी इलाहाबाद से ही अंग्रेज़ों का सारा काम उत्तर प्रदेश मतलब यूनाइटेड प्रोविंस का होता था। फिर Lucknow को चुनने के जो कारण थे वो मैं आज आपको बताने वाला हूँ। उसके बाद अगर आप मध्य प्रदेश में जाएंगे तो पहला ऑप्शन पूरे मध्य प्रदेश की जनता और उस समय के छत्तीसगढ़ की जनता और सभी लोगों का पहला ऑप्शन इंदौर था, लेकिन इंदौर को ना करके भोपाल को चूज़ किया गया। वहीं आप अगर राजस्थान में जाएंगे तो राजस्थान में पहला ऑप्शन जो राजधानी को बनाने का था वो अजमेर था, लेकिन फिर भी जयपुर को बनाया गया। उसके बाद आप गुजरात में जाएं तो गुजरात में पहला ऑप्शन अहमदाबाद था, लेकिन गांधीनगर को बनाया गया। उसके बाद भी अगर आप और भी राज्यों में जाएं, जैसे कि Uttarakhand में भी एक अलग राजधानी बनाने की बात हुई जब Uttarakhand Uttar Pradesh से अलग हुआ, उसका नाम कुछ है अभी हाल फिलहाल में चर्चित था, लगभग छः महीने पहले या साल भर पहले, लेकिन फिर भी देहरादून को बनाया गया राजधानी। उसके अलावा आप और भी आगे बढ़ें, राज्यों की बात करें तो आप ये देखेंगे कि हर राज्य में लगभग लगभग नॉर्थ इंडिया में खासकर जो पहला ऑप्शन था राजधानी का, उसको दरकिनार करके सेकंड या थर्ड ऑप्शन को चुना गया। इसका अगर मेन कारण सबसे बड़ा कुछ था तो वो था पॉलिटिकल प्रेशर और पॉलिटिकल सपोर्ट। लेकिन आज हम लोग Uttar Pradesh के संदर्भ में बात करेंगे। बिहार के संदर्भ में थोड़ा सा मैं चर्चा करना चाहूँगा इसके पहले। जिस समय बिहार एंड उड़ीसा प्रोविंस को बंगाल से संयुक्त पटना राजधानी के साथ अलग किया गया, उसी समय ये बात चल रही थी कि बिहार और उड़ीसा जो संयुक्त प्रांत अलग हो रहे हैं, इसकी राजधानी क्या बनाई जाए। मतलब इसकी राजधानी अगर बने तो आप ये देखेंगे कि भुवनेश्वर का अगर आप सदर्न पार्ट से पटना की दूरी देखें तो वो काफ़ी दूर है, करीबन करीबन 800, 700, 800 किलोमीटर से ज़्यादा ही होगा, कम नहीं होगा, हो सकता है 900 किलोमीटर, हज़ार किलोमीटर भी हो जाए। फिर वहीं आप अगर सरायकेला और सिंहभूम के क्षेत्रों से पटना की दूरी देखें, वो भी काफ़ी दूर है। लेकिन पटना को ही राजधानी क्यों बनाया गया? कुछ ऐसा राजधानी क्यों नहीं चुना गया जो कि झारखंड के मिड पॉइंट पे होता, जहाँ से जयनगर की भी बराबर दूरी होती और उड़ीसा के सदर्न पार्ट से भी लगभग बराबर दूरी होती। इस तरीके से क्यों नहीं चुना गया? तो पटना को चुनने का कारण था क्योंकि जो बिहार राज्य को अलग करने का जो मेन एरिया था ना, वो पूरा का पूरा बिहार और नॉर्दर्न झारखंड था और संथाल परगना का क्षेत्र वगैरह था।
यही क्षेत्र था जि, जिन्होंने लड़ करके और यहीं पे एक हवा चली थी कि बिहार को एक अलग राज्य बनाया जाए। और इसकी शुरुआत होती है वही मुंगेर से 1909 में कि 1900 उससे भी पहले, शायद 1800 में भी मुंगेर और पटना से बात चली थी। तो जो इसमें प्रमुख क्षेत्र थे वो मैंने आपको बता ही दिया है कि भागलपुर, गया, पटना और हजारीबाग, रांची वगैरह का क्षेत्र काफ़ी आगे था प्रोटेस्ट करने में कि हमें बंगाल से अलग किया जाए और फिर फाइनली बंगाल से अलग किया गया। तो लगभग छः मिनट बीत गए। अब मैं शुरुआत करता हूँ कि उत्तर प्रदेश में Lucknow को क्यों राजधानी बनाई गई। एक बैकग्राउंड देना ज़रूरी था, क्योंकि अगर यदि ये बैकग्राउंड आप लोगों को मैं नहीं देता तो आप लोगों को आगे की डायरेक्ट बात पता नहीं चलती। उत्तर प्रदेश के संदर्भ में कहानी कुछ अलग है। उत्तर प्रदेश के संदर्भ में ये है कि यहाँ पे ज़्यादातर पार्ट जो था उत्तर प्रदेश का, वो सीडेड एंड कॉन्क्यूर्ड टेरिटरी से डायरेक्ट चलाया अंग्रेज़ों के पास। और उस समय बहुत जब यूनाइटेड प्रोविंस बना फाइनली, तो उस समय बहुत से क्षेत्र आगे आ गए कि हमें राजधानी बनाओ, हमें राजधानी बनाओ, हमें राजधानी बनाओ। उसमें से तीन चार नाम आते हैं। एक जो पहला नाम आता है प्रयागराज, और वास्तव में यूनाइटेड प्रोविंस का सारा काम जो है वो प्रयागराज से ही चलता था। दूसरा बनारस था, और तीसरा जो था वो वो आगरा था। चौथे नंबर पे आता था Lucknow, और पाँचवें नंबर पे मेरठ था। और सभी का कारण भी मैं बताऊंगा क्यों ये सभी जगह दावा करते थे कि इनको उत्तर प्रदेश की राजधानी बनाई जाए उस समय के यूनाइटेड प्रोविंस की, हिंदी में कहें तो संयुक्त प्रांत की। क्यों ये सभी क्षेत्र दावा करते थे। और उत्तराखंड से उतना ज़्यादा आज का जो टेहरी गढ़वाल और कुमाऊँ वगैरह का क्षेत्र है, यहाँ पर से उतना ज़्यादा नहीं था। एक थोड़ा बहुत जो था वो रामपुर दावा करता था, लेकिन रामपुर का काफ़ी छोटा क्षेत्र था, क्योंकि रामपुर के नवाब एक अपना अलग उनका क्षेत्र था। तो इसमें अब आइए बात करते हैं कि क्यों सभी क्षेत्र अपना दावा करते थे। पहला नंबर का जो दावेदार था वो था प्रयागराज, मतलब इलाहाबाद। इलाहाबाद इसलिए अपना दावा करता था, या फिर इलाहाबाद को अंग्रेज भी इसलिए बनाना चाहते थे क्योंकि इलाहाबाद से
पूरे प्रदेश को कंट्रोल करना काफ़ी इजी था और यहाँ पे बनी बनाई हुई सिस्टम थी। और ये गंगा यमुना के दोआब क्षेत्र में भी आता था प्रयागराज। और यहाँ का जो लोकेशन था ये काफ़ी अच्छा था पूरे क्षेत्र को एडमिनिस्टर करने के लिए। और यहाँ पे इलाहाबाद हाई कोर्ट भी था। और यहाँ के लोग भी, जो प्रयागराज के लोग भी जो थे, वो बड़े ही शालीन थे। इसलिए उत्तर प्रदेश का अगर आप स्टेट एम्बलम देखेंगे तो उसमें मछलियों को दिखाया गया है कि एक मछली गंगा की तरफ से आ रही है, एक यमुना की तरफ से आ रही है। और इसमें इलाहाबाद का दर्शन होता है कि यहाँ के लोग बहुत ही शालीन मिलनसार तरह के हैं और बहुत ही एक अच्छा इमेज के रूप में था, तभी अंग्रेज इसे बनाना चाहते थे। दूसरा नंबर का दावेदार था और दूसरी बात ये भी थी कि इसका धार्मिक महत्व भी बहुत था प्रयाग का। यहाँ पे अंग्रेज़ों के आने, मुग़लों के आने से कई साल पहले से यहाँ पे कुंभ का मेला लग रहा था, हिंदुओं के लिए काफ़ी पवित्र स्थान था। तो ये बातें भी थी। दूसरा नंबर का जो दावेदार था, अच्छा एक पॉइंट मैं इसमें और ऐड कर दूं कि ये डायरेक्ट अंग्रेज़ों के कंट्रोल में था। ये क्षेत्र को अंग्रेज़ डायरेक्ट कंट्रोल करते थे प्रयागराज को, ये बात थी। मतलब पहला पॉइंट क्लियर। दूसरा कि जो बनारस है आ, ये डायरेक्ट अंग्रेज़ों के कंट्रोल में नहीं था, यहाँ का अपना राजघराना सिस्टम चलता था। तो बनारस के जो राजा थे ये हमेशा जो है ना फ्यूडलिज्म को बढ़ाना चाहते थे कि फ्यूडलिज्म बढ़ते रहेगा और इनका काम काज चलता रहेगा। और ये सिर्फ कहने के हिंदू राजा थे, लेकिन इनका उर्दू में काफ़ी इंटरेस्ट था और ये अपनी प्रजा को, बनारस की प्रजा को उर्दू के तरफ काफ़ी ढकेलना चाहते थे। तो बनारस को कभी भी भोजपुर या पूर्वांचल वगैरह से जोड़कर नहीं देखा गया है। बनारस हमेशा से अपना एक सेपरेट राजघराना सिस्टम में चलता था। तो बनारस के जो राजा थे उन्होंने ये कहा कि हमने अपना क्षेत्र उत्तर प्रदेश को दिया, इसके बदले हमें क्या मिला। बनारस के राजा को, लेकिन हालांकि बहुत काफ़ी छोटा क्षेत्र था बनारस जिला कितना बड़ा है उससे थोड़ा सा बड़ा कर लीजिए आप, इतने छोटे से क्षेत्र को मिलाया गया था। तो उससे बनारस के राजा का कहना था कि हमें क्या मिला। दूसरा इनका ये पॉइंट था कि बनारस तो स्पिरिचुअल कैपिटल है पूरे इंडिया की, यहाँ पे नॉर्थ इंडिया साउथ इंडिया सभी जगह से आते हैं, ओल्डेस्ट लिविंग सिटी है बनारस।
मतलब कि ओल्डेस्ट सिटीज़ तो बहुत मिल जाएँगे, हड़प्पा है, मोहनजोदड़ो है, ये सब, लेकिन oldest living city, oldest living city का मतलब कि एक ऐसा शहर जो कभी उजड़ा नहीं, हमेशा चलता ही आया, तो वो था बनारस। हिंदुओं के लिए काफ़ी महत्व भी रखता था बनारस, तो इसे बनाने की राजधानी इनका ये पॉइंट था बनारस का। तीसरा नंबर था आगरा, और आगरा का ये दावा था कि हम तो एक पहले अलग प्रेसिडेंसी थे, आगरा तो पहले एक अलग प्रेसिडेंसी हुआ करती थी, तो कभी हम प्रेसिडेंसी थे और आज हम कैपिटल भी ना बन पाए, बहुत ही डिमोशन की बात हो जाएगी। और आगरा मुग़लों की राजधानी भी थी, मुग़लों का काफ़ी पसंदीदा जगह था आगरा। उसके पहले भी तुगलक, दिल्ली सल्तनत वगैरह जितने आए सभी कोई आगरा दिल्ली के क्षेत्रों में रहे। और आगरा का ये पॉइंट था कि ये तो हमेशा से राजधानी रही है प्रदेश की, क्या पूरे देश की, मतलब पूरे साम्राज्य की राजधानी रही है आगरा। और इलाहाबाद से पहले आगरा ही सब कुछ था आपका, अंग्रेज़ों को कहना था, आगरा से ही सब कुछ आपका कंट्रोल होता था, तो आगरा को ही बनाया जाए। वही हिंदू पक्ष का ये कहना था कि आगरा, मथुरा, वृंदावन ये सब क्षेत्र ब्रज का आता है। जिस तरीके से बनारस एक धार्मिक महत्व वाला जगह है हिंदुओं के लिए, उसी तरीके से आगरा भी है। और ये तो पहले अग्रवन था, फिर आगरा बन गया। ये ब्रज सर्किट के अंदर भी आता है आज के क्षेत्र में आगरा, मथुरा, वृंदावन, भरतपुर, ये सभी कुछ। तो दोनों हिंदू मुस्लिम दोनों का अपना अपना पक्ष था कि आगरा को बनाया जाए। अब चौथे नंबर पे आता है जिसको जीत मिली, जो सच में राजधानी बन पाया, वो था Lucknow. और Lucknow अवध की राजधानी थी, उत्तर प्रदेश की नहीं, अवध की राजधानी थी। और Lucknow से पहले अवध की राजधानी थी फैज़ाबाद, मतलब कि अयोध्या, जो कि बाद में फैज़ाबाद हुआ। और फिर देखा जाए तो राम राज्य से लेकर के कौशल जनपद से लेकर के जब बाद में एक मॉडर्न अवध बना, तो हमेशा फैज़ाबाद बाद में बना, उसके पहले अयोध्या ही रही राजधानी, लेकिन बाद में उसको ट्रांसफ़र करके Lucknow कर दिया गया, क्योंकि अवध का क्षेत्र में थोड़ा सा विस्तार हुआ पश्चिम के साइड। तो सबसे बड़ा क्षेत्र जो था, जो कि उत्तर प्रदेश में मिलाया गया था, करीब करीब अगर आप पूरे उत्तर प्रदेश को तीन हिस्सा मानते हैं तो एक तिहाई हिस्सा अवध का ही था।
तो अगर ये समझ लीजिए कि अगर अवध के क्षेत्रों को हटा दिया जाता तो आज का उत्तर प्रदेश से एक तिहाई क्षेत्रफल आप ख़त्म कर देते, क्योंकि उस समय भोजपुर, तोजपुर जैसा कोई क्षेत्र था नहीं। पूरा का पूरा लखीमपुर, सीतापुर वगैरह के क्षेत्रों से लेकर के पूरा का पूरा गोरखपुर तक ये सभी अवध में ही आते थे। भोजपुर वगैरह कुछ नहीं था, पूर्वांचल वगैरह कुछ नहीं था। तो इसकी राजधानी बाद में Lucknow बनी और यहाँ पर एक प्रॉपर मोनार्कियल रूल चलता था Lucknow का, मतलब अवध के राजा का। और यहाँ की प्रजा और राजा सभी कोई जब ये बात पे राज़ी हो गए कि ठीक है अवध का विलय होगा यूनाइटेड प्रोविंस मतलब आज के उत्तर प्रदेश में, तो उसके बदले इन्हें क्या मिलेगा? अवध के नवाब का यही कहना था कि अवध को क्या मिलेगा, उत्तर प्रदेश में अवध को मिलाया जाए तो अवध को क्या मिलेगा? हमारा जो प्रॉपर मोनार्कियल सिस्टम चल रहा है ये तो ख़त्म हो जाएगा, हम ब्रिटिश राज के अधीन हो जाएंगे। आ, मतलब उस समय के अवध का नवाब का ये कहना था। अवध को क्या मिलेगा, ये बात अंग्रेज़ों के लिए एक क्वेश्चन मार्क रह गया। और अवध काफ़ी फर्टाइल लैंड भी था, यहाँ पर से काफ़ी टैक्स कर वगैरह भी मिल। बंगाल के बाद अगर अंग्रेज़ों के लिए सबसे बड़ा कोई क्षेत्र था जिसको कंट्रोल किया और अंग्रेज़ करना भी चाहते तो तो अवध का क्षेत्र था। उसके बाद ये चार नंबर भी निपट गया। पाँचवें नंबर पर जो था वो था मेरठ, और मेरठ को इसलिए चूज़ किया गया था। मेरठ हालांकि इतना ज़्यादा ये बड़ा दावेदार नहीं था, लेकिन मेरठ उस समय आगरा के बाद वेस्टर्न उत्तर प्रदेश का इकलौता बड़ा शहर था और यहाँ से काफ़ी बार जो है आ, मतलब एक तरीके से अपना पॉइंट बढ़ चढ़ के आगे रखने में मेरठ ही था। और मेरठ को खास करके वेस्टर्न उत्तर प्रदेश और आ, कहा जाए तो आ, पूरे के पूरे वेस्टर्न उत्तर प्रदेश का समर्थन था, क्योंकि अगर यहाँ मेरठ राजधानी बनती तो इसे काफ़ी फ़ायदा होता। अब मैं बताता हूँ कि सभी को क्यों काट कर केवल Lucknow को बनाया गया। सभी जो इतने क्षेत्र थे सभी को दरकिनार करके
Lucknow को ही क्यों राजधानी बनाया गया? इलाहाबाद को अब थोड़ा तेज़ी करते हैं, बीस मिनट होने वाला है लगभग। इलाहाबाद को इसलिए बनाया गया राजधानी नहीं बनाया गया क्योंकि आज भी अगर आप देखें तो इलाहाबाद से बहुत से ऑफिस वगैरह मूव हो रहे हैं Lucknow, और इलाहाबाद को आ, नहीं बनाया गया राजधानी। अंग्रेज़ों, अंग्रेज़ ये मान गए कि Lucknow को ही राजधानी बनाई जानी चाहिए क्योंकि Uttar Pradesh का क्षेत्र काफ़ी बड़ा था। और प्रयागराज अगर आप पूरे Uttar Pradesh के क्षेत्र को देखेंगे तो प्रयागराज आपको ईस्टर्न Uttar Pradesh में मिलेगा, सेंट्रल में भी नहीं मिलेगा, ईस्टर्न में मिलेगा। तो इलाहाबाद से यदि अब आपको पिथौरागढ़ को कंट्रोल करना है, काशीपुर को कंट्रोल करना है, रामनगर को कुछ हुआ, रामनगर में काठगोदाम में कुछ हुआ, तो इलाहाबाद से करते कंट्रोल करना उतने बड़े क्षेत्र को काफ़ी दिक्कत थी। अगर आपको बागपत के क्षेत्र को कंट्रोल करना है इलाहाबाद से, इलाहाबाद से एडमिनिस्टर करना है तो वो काफ़ी दिक्कत हो जाता। अगर केवल ईस्टर्न Uttar Pradesh की बात होती तो प्रयागराज बहुत बढ़िया जगह था। तो इलाहाबाद इसी तरीके से रिजेक्ट हो गया। दूसरे नंबर पे बनारस रिजेक्ट हो गया क्योंकि ये काफ़ी छोटा क्षेत्र था और बनारस तो और भी पूर्व में, इलाहाबाद से भी पूर्व में है, यहाँ से तो और मुश्किल होता कंट्रोल करना। और स्पिरिचुअल कैपिटल वाली बात सब अंग्रेज़ों को जमी नहीं। आगरा को इसलिए रिजेक्ट कर दिया गया क्योंकि अब ऑलरेडी सारा सिस्टम मूव हो चुका था इलाहाबाद। लेकिन ये बात तय मानिए कि यदि आगरा से इलाहाबाद हाई कोर्ट मूव नहीं होता और सारा जो प्रोसेस था एडमिनिस्टर करने का ये आगरा से इलाहाबाद मूव नहीं होता तो आज Uttar Pradesh की राजधानी आगरा ही रहती। ये हो हो चुका था तो इलाहाबाद रिजेक्ट हो गया तो ऑटोमेटिक आगरा भी रिजेक्ट हो गया, क्योंकि आगरा और इलाहाबाद एक तरीके से एक दूसरे के पूरक रहे हैं, पहले भी आज भी। दूसरी बात, उसके चौथे नंबर पे Lucknow थी, ये तो बन ही गई, कारण मैं बताऊंगा क्यों बनी। पाँचवें नंबर पे जो आया था मेरठ, तो मेरठ को इसलिए नहीं बनाया गया क्योंकि मेरठ से दिल्ली की दूरी काफ़ी कम है। तो अब दिल्ली चूँकि राजधानी है ही, पूरे देश की ही राजधानी है, तो अब मेरठ को प्रदेश की राजधानी बनाना थोड़ा उचित नहीं था। और फिर यदि मेरठ को राजधानी बनाई जाती तो वहाँ से फिर गोरखपुर को कैसे कंट्रोल किया जाता, बलिया को कैसे कंट्रोल किया जाता, सोनभद्र को कैसे कंट्रोल किया जाता मेरठ से, पिथौरागढ़ को कैसे कंट्रोल किया जाता, ये सब बातें सामने आई। ये चारों ऑप्शन रिजेक्ट हुए, बना ऑप्शन इला Lucknow. और Lucknow इसलिए बनाया गया क्योंकि Lucknow एक कहीं ना कहीं सेंट्रल Uttar Pradesh में स्थित था और आज भी है।
और Lucknow से आप Uttarakhand के क्षेत्रों को भी कंट्रोल कर सकते हैं। थोड़ा ज़्यादा बहुत ज़्यादा दूर नहीं रहेगा। Lucknow से हरिद्वार और देहरादून वगैरह की जो दूरी है वो करीब करीब सात आठ घंटे की है। आज भी सात आठ घंटे की ही है। मतलब सात आठ घंटे में आप Lucknow से फिजिकली देहरादून पहुँच सकते हैं, अगर आप बढ़िया ट्रेन से जाएं, फ़्लाइट वगैरह से जाएं तो। फ़्लाइट वगैरह से जाएं तो बहुत कम ही, एक घंटे में मुश्किल पहुँच जाएंगे। तो Lucknow सेंट्रल Uttar Pradesh में मौजूद था। यहाँ से सभी क्षेत्रों को कंट्रोल करना काफ़ी इजी था। आप Lucknow से झांसी भी तुरंत पहुँच सकते हैं। मतलब यहाँ से Lucknow से अवध के क्षेत्रों को कंट्रोल करना, बनारस भोजपुर के क्षेत्रों को कंट्रोल करना, चाहे रोहिलखंड के क्षेत्र को कंट्रोल करना, ब्रज को, बुंदेलखंड को, गढ़वाल को, कुमाऊँ को, टिहरी को, मेरठ वगैरह सभी क्षेत्रों को कंट्रोल करना Lucknow से काफ़ी इजी था। और Lucknow गोमती नदी के किनारे पर भी बसा था, एक आबाद शहर था। चूँकि यहाँ पे प्रदेश अवध की राजधानी भी रही थी और अवध के राजा और प्रजा को ऐसा भी नहीं लगा कि अवध को Uttar Pradesh में मिलाने के बाद उन्हें कुछ नहीं मिला। अवध को Uttar Pradesh में मिलाया गया तो उनकी राजधानी ही राजधानी बनी रह गई। मतलब अगर कोई क्षेत्र किसी क्षेत्र में मिलता है और उसकी राजधानी अगर वो बनी रह जाए तो ये देखा जाता है कि Uttar Pradesh में अवध नहीं मिल, अवध Uttar Pradesh में नहीं मिला, Uttar Pradesh अवध में मिल गया, ये माना जाता है। इसलिए कभी भी कोई क्षेत्र यदि किसी क्षेत्र में मिलता है तो वो इस बात पे बल देता है कि राजधानी हमारी ही बनी रहे, आपको जो करना है करिए, आप बनाए रखिए पूरी चीज़, लेकिन राजधानी हमारी बनी रहे, मतलब डोमिनेंस हमारा रहे। ये तब ये कहना एक तरीके से सही माना जा सकता है कि Uttar Pradesh अवध में नहीं, अवध Uttar Pradesh में नहीं मिला, Uttar Pradesh अवध में मिला। इसलिए भी अवध को बनाया गया। अवध का काफ़ी बड़ा क्षेत्र भी था, उपजाऊ ज़मीन भी थी। इसी कारण से इलाहाबाद, बनारस, आगरा सभी क्षेत्रों को दरकिनार करके Lucknow को प्रदेश की राजधानी बनाई गई और आज भी Lucknow ही राजधानी है। और Lucknow आज भी काफ़ी तेज़ी से आगे बढ़ता हुआ शहर है। उत्तर भारत में दिल्ली, जयपुर, कोलकाता के बाद Lucknow का ही नंबर आता है। तो इसी के साथ इस वीडियो को मैं समाप्त करता हूँ। आशा करता हूँ आप लोग ये समझ गए होंगे कि Lucknow को क्यों राजधानी बनाई गई, आगरा, इलाहाबाद और बनारस को छोड़कर। जय हिंद, जय भागलपुर, जय हिंद प्रदेश, अंगिका भाषा जिंदाबाद।